हेलो व्यूअर्स, आज के एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल से। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस प्रतिवर्ष 21 अप्रैल को मनाया जाता है। और कथन दो, वॉरेन हेस्टिंग्स को भारत में सिविल सेवाओं का जनक कहा जाता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। अगला प्रश्न, वीट ब्लास्ट महामारी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये मैग्नापोर्थे ओरेजा नामक फंगस से फैलने वाला एक फसल संक्रामक रोग है। दो, इसकी उत्पत्ति दक्षिण अफ्रीका में हुई थी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केवल एक। नेक्स्ट सवाल, हिमाचल प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, हिमाचल प्रदेश को 1971 में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। और कथन दो, प्रतिवर्ष 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया जाता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। अगला सवाल, वाणिज्य मंत्रालय के अनंतिम आंकड़ों के अनुसार हाल ही में कौन सा देश 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार यानी ट्रेडिंग पार्टनर बनकर उभरा है? ऑस्ट्रेलिया, चीन, संयुक्त अरब अमीरात या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका? तो इसका जवाब होगा ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका। आगे बढ़ते हैं। इनका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग राव था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में निर्णायक भूमिका निभाने के लिए अंग्रेजों ने 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को इन्हें फांसी दे दी थी। उपर्युक्त कथन किस महान स्वतंत्रता सेनानी के संदर्भ में है? नाना साहेब, तात्या टोपे, मंगल पांडे या फिर पेशवा बाजीराव प्रथम? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी तात्या टोपे। अगला प्रश्न, कर्मचारी राज्य बीमा यानी ईएसआई योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बावन में की गई थी। दो, ये श्रम एवं रोजगार मंत्रालय से संबंधित है। और तीन, देश के पहले प्रधानमंत्री योजना के पहले मानद बीमित व्यक्ति थे। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन या फिर उपर्युक्त सभी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। अगला सवाल, हाल ही में इंडिया स्टील 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? मुंबई, नई दिल्ली, इंदौर या फिर उदयपुर? तो सही आंसर है option A Mumbai. Next question, Bharat के पहले उपग्रह आर्यभट्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे 16 अप्रैल 1975 को तत्कालीन सोवियत संघ से लॉन्च किया गया था। दो, ये एक प्रायोगिक उपग्रह था। और तीन, इसका वजन मात्र 260 किलोग्राम था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, केवल तीन या फिर उपर्युक्त सभी?
तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दो। अगला सवाल, हाल ही में शोधकर्ताओं ने किस वायरस से संबंधित एक अध्ययन का हवाला देते हुए बताया कि ये वायरस कैंसर का कारण बन सकता है? ह्यूमन एपीवायरस, पोलीओर्मा वायरस, पोलीहर्पी वायरस टू या फिर एप्स्टीन बार वायरस? तो सही जवाब है option D, Epstein Barr virus. आगे बढ़ते हैं। विश्व विरासत दिवस या वर्ल्ड हेरिटेज डे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह हर साल 18 अप्रैल को मनाया जाता है। दो, पहला विश्व विरासत दिवस उन्नीस सौ तिरासी में मनाया गया था। और तीन, 2023 के लिए इस दिवस की थीम हेरिटेज चेंजेस है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सही हैं? केवल एक और दो, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन या फिर उपर्युक्त सभी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। संगठन से समृद्धि अभियान का संबंध निम्नलिखित किस मंत्रालय से है? ग्रामीण विकास मंत्रालय, पर्यटन मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या फिर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय? तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, ग्रामीण विकास मंत्रालय। अगला सवाल, पर्वतमाला योजना या राष्ट्रीय रोपवे विकास कार्यक्रम के तहत सरकार की योजना कितने वर्षों में 1200 किलोमीटर से अधिक रोपवे लंबाई की 250 से ज्यादा परियोजनाओं का विकास करने की है? तीन वर्ष, चार वर्ष, पांच वर्ष या फिर सात वर्ष? सही जवाब है ऑप्शन सी, पांच वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में शोधकर्ताओं ने गैलापेगोस द्वीप समूह के पास एक प्रवाल भित्ति की खोज की है। यह द्वीप समूह किस देश से संबंधित है? इक्वाडोर, मेडागास्कर, ताइवान या फिर उरुग्वे? जवाब है ऑप्शन ए, इक्वाडोर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, राष्ट्रीय क्वांटम मिशन के तहत आगामी तीन वर्षों में 20 से 50 क्यूबिट के क्वांटम कंप्यूटर का विकास किया जाएगा। और दूसरा कथन, क्यूबिट क्वांटम कंप्यूटर्स की क्षमता प्रदर्शित करने की इकाई है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर न तो एक ना ही दो। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा रॉकेट कहे जाने वाले स्टारशिप का निर्माण निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया है? अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी, स्पेस एक्स, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी या फिर भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी? इसका उत्तर होगा ऑप्शन बी, स्पेस एक्स। आगे बढ़ते हैं। क्रिप्टो करेंसी स्टेबल कॉइन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये आमतौर पर अमेरिकी डॉलर जैसी स्थिर संपत्ति से जुड़े होते हैं। और दो, ये अन्य क्रिप्टो करेंसी की तुलना में कीमत में उतार चढ़ाव के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों या फिर डी ना तो एक ना ही दो। तो सही आंसर है ऑप्शन ए केवल एक। नेक्स्ट सवाल, हाल ही में चर्चा में रहा राष्ट्रपति निवास मशोबरा स्थित है मध्य प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में? तो जवाब होगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश।
अगला सवाल, हाल ही में चर्चा में रहे निंगलू ग्रहण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये एक हाइब्रिड चंद्र ग्रहण है। और दूसरा कथन, इसका ये नाम ऑस्ट्रेलिया के निंगलू तट के नाम पर रखा गया है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक ना ही दो। जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। अगला सवाल देखते हैं। State of world population report निम्नलिखित में से किसका एक वार्षिक प्रकाशन है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व बैंक या फिर संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। सही जवाब है ऑप्शन डी, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। अगला सवाल, प्रोजेक्ट मागी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका संबंध माइक्रोसॉफ्ट से है। और दूसरा कथन, यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई तकनीक संचालित एक नया सर्च इंजन है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना ही दो। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या हीमोफीलिया को सही रूप में परिभाषित करता है? भूलने की बीमारी, आंत का कैंसर, एक आनुवंशिक रक्तस्राव विकार या फिर हड्डियों का रोग। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, एक आनुवंशिक रक्तस्राव विकार। चलिए अगला सवाल देखते हैं। टेलियोस टू के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। और दूसरा कथन, ये सिंगापुर का उपग्रह है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। अगला और अंतिम सवाल, पृथ्वी दिवस यानी अर्थ डे के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह हर साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है। और दो, पहला पृथ्वी दिवस वर्ष 1970 में मनाया गया था। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक ना ही दो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। तो आज के एपिसोड में इतना ही। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।